हेलो दोस्तों, हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम लेकर आए हैं आपके साथ IBPS AFO के प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम को बहुत बढ़िया लेवल पर आपके साथ सोल्व करने जा रहे हैं। आपको एग्ज़ाम किस लेवल से, किस पैटर्न से, किस किस क्वेश्चंस को लेकर सोल्व करके आना है, कैसे आपका कट ऑफ क्लियर होगा, कैसे आप मेरिट में आएंगे, कैसे आपकी सारी चिंताएं दूर होंगी, उसको एक एक चीज़ को बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे डिस्कस किया जाने वाला है दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आपके साथ लेके चलता हूँ कि आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट कैसे करने हैं, कौन से क्वेश्चन पहले अटेम्प्ट करने हैं और कौन से क्वेश्चन आपको बाद में अटेम्प्ट करने हैं। जिस बच्चे को, जिस स्टूडेंट को ये बात बहुत अच्छे से पता है, उसका 101% जो एग्जामिनेशन है वो क्लियर होने वाला है दोस्तों। तो आइए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपके 50 सवाल आपको मिलेंगे आपके एग्जाम में, जिसमें से 5 सवाल नंबर सीरीज के होंगे, 5 क्वेश्चन आपके पास इक्वेशन के होंगे और 5 क्वेश्चन आपके पास सिंप्लीफिकेशन और अप्रोक्सीमेशन के होंगे। इन 15 से 20 क्वेश्चंस को सबसे पहले आपने सोल्व करने की ट्राई करनी है। तो मैं इसी पैटर्न से ही आपको ये प्रीवियस ईयर 2019 का पेपर सोल्व करवाने जा रहा हूं। तो आइए दोस्तों, हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चंस को और बहुत बढ़िया अप्रोच के साथ। तो आपके सामने क्वेश्चन आपको दिख रहा है नंबर सीरीज का। तो सर हमारे सामने हमें क्वेश्चन दिख गया नंबर सीरीज का, चलो आपकी बात मान ली है ना। फिर अगला क्वेश्चन भी आपको नंबर सीरीज का दिख रहा है। तो ये क्वेश्चन सोल्व करना बड़ी बात नहीं है, रॉन्ग नंबर सीरीज के ये क्वेश्चन है, है ना, है ना। इसके बाद आपको इक्वेशन के क्वेश्चन दिख जाएंगे सारे, ये 10 नंबर आपके फिक्स हो जाएंगे। 10 नंबर के बाद आपको डीआई दिखना शुरू हो जाएगा, सिंप्लीफिकेशन दिखना शुरू हो जाएगा। तो हम that solve ऐसे करते रहेंगे, चीज़ों को सोल्व करते जाएंगे। तो सर अब नंबर सीरीज हमें सोल्व करना है, तो उसके लिए सबसे पहले मैं आपको बिल्कुल बेसिक से लेके चलता हूं कि नंबर सीरीज होती क्या है, कैसे आप एक क्वेश्चन को देखते ही बता सकते हैं ये किस टाइप की नंबर सीरीज है और कितने सेकंड में आप इसको सोल्व कर सकते हैं। विद इन सेकंड्स के अंदर अंदर आप इसे सोल्व भी कर देंगे। तो सुनिएगा मेरी बात को बिल्कुल ध्यान से, बिल्कुल ध्यान से मेरी बात को सुनने की कोशिश कीजिएगा, है ना।
लो जी, सबसे पहले मैं आपसे बात करूं नंबर सीरीज की। किसकी बात करने जा रहा हूं दोस्तों? नंबर सीरीज की। तो नंबर सीरीज टू टाइप्स की होती है। नंबर सीरीज कितने टाइप्स की होती है दोस्तों? टू टाइप्स का जो है दोस्तों नंबर सीरीज होता है। एक होता है मिसिंग नंबर, एक क्या होता है दोस्तों मिसिंग नंबर, और एक क्या होता है दोस्तों रॉन्ग नंबर, है ना, रॉन्ग नंबर सीरीज। एक होती है मिसिंग नंबर सीरीज, एक होती है wrong number series. For example मान लो आपके पास आया five, ten, fifteen, twenty five, question mark. Question mark के मतलब हुआ कि यहाँ पे एक नंबर मिस है, यहाँ पे एक नंबर दोस्तों मिस है। इस मिस नंबर की जगह पे आपको एक नंबर अपने आईक्यू से, अपने पैटर्न से, अपनी स्टडी से लेके आना है। फाइव टू जा टेन, थ्री जा फोर जा ट्वेंटी, यहाँ क्या आएगा ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ हमने लिख दिया दोस्तों ट्वेंटी और यहाँ कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। इसे बोलते हैं मिसिंग नंबर सीरीज। इसे क्या बोलते हैं? Missing number series. इसे बोलते हैं wrong number series. Wrong number series का क्या मतलब हुआ सर? रॉन्ग नंबर सीरीज का मतलब हुआ कि जैसे आपने लिखा two, three, five, seven, nine, eleven, thirteen, fifteen, ठीक है। रॉन्ग नंबर सीरीज क्या कहती है सर? रॉन्ग नंबर सीरीज में आपको देखना होता है कि इनमें से कोई ना कोई नंबर रॉन्ग है, कोई ना कोई नंबर क्या है रॉन्ग है, उसे आपने सही करना है। इसमें आपको क्वेश्चन मार्क नहीं मिलता, क्वेश्चन मार्क नहीं मिलता, इसमें से ही कोई एक नंबर रॉन्ग होता है और उस रॉन्ग नंबर को आपने जिस सीक्वेंस में सेट किया है वो सीक्वेंस बता देगा कि वो नंबर जो है दोस्तों रॉन्ग है। जैसे हमने देखा कि ये प्राइम नंबर की सीरीज है। कौन सी सीरीज है ये? प्राइम नंबर की सीरीज है, ठीक है। प्राइम नंबर की सीरीज में टू आता है, थ्री आता है, फाइव आता है, सेवन, नाइन नहीं आता है, तो नाइन जो है वो गलत रहेगा। नाइन क्या आएगा? गलत रहेगा, ठीक है। तो ये आपकी सीरीज बन जाएगी, ये आपकी क्या बन जाएगी? सीरीज बन जाएगी, है ना। तो इसमें आपके ऑप्शन मिलेंगे आपको कि कौन सा नंबर रॉन्ग है, तो आप बोलोगे सर यहाँ पे नाइन नहीं आएगा, नाइन यहाँ पे रॉन्ग है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास सीरीज आई, एक सिंपल सा सीरीज लेने की कोशिश करते हैं, three, six, nine, thirteen, fifteen, eighteen. तो अब सबको समझ आ रहा होगा सर, क्या समझ आ रहा होगा? थ्री, वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सिक्स जा एटीन। तो यहाँ पे थर्टीन नहीं आकर क्या आने वाला है, ट्वेल्व आने वाला है। तो इसे बोलते हैं रॉन्ग नंबर सीरीज। तो आई होप कि आपने सीखा होगा कि मिसिंग नंबर सीरीज क्या होती है और रॉन्ग नंबर सीरीज क्या होती है। या तो आपके पांच के पांच क्वेश्चन मिसिंग नंबर के आएंगे, और 2019 का जो पेपर हुआ था आपका, है ना, उसमें जो आपका जो क्वेश्चन आए थे वो रॉन्ग नंबर सीरीज के आए थे दोस्तों। किसके आए थे? रॉन्ग नंबर सीरीज के आए थे, ठीक है। अच्छा, तो मैं आपको एक बात और शेयर करना चाहता हूं, इससे आगे बढ़ेंगे हम, ठीक है, इससे आगे बढ़ेंगे हम, ठीक है। फिर हम सीखेंगे कि टाइप्स ऑफ सीरीज क्या होता है, है ना, गैप सीरीज क्या होता है, जंपिंग सीरीज क्या होता है, प्राइम नंबर सीरीज क्या होता है, स्क्वायर बेस सीरीज क्या होता है, क्यूब बेस सीरीज क्या होता है, मिसलेनियस सीरीज कौन सी होती है, बिल्कुल डिटेल से। इस वीडियो के बाद जीवन में किसी भी एग्जाम में यदि आप बैठते हो और न, सीरीज के क्वेश्चन आपके पास आते हैं तो जितने भी क्वेश्चन आएंगे आपके सारे के सारे सही होने वाले हैं, ठीक है। बस आप इस सीक्वेंस को, है ना, सीक्वेंस को पांच से सात क्लासेस आएंगी आपके पास, है ना, पूरा पूरा पेपर जो है सोल्व किया करवाया जाएगा ना, इस सीक्वेंस को बहुत अच्छे से देखते रहिएगा, ठीक है। इससे पहले मैं आपके साथ एक बात शेयर करना चाहता हूं बहुत ही अच्छी और बहुत ही बेहतरीन तरीके से, वो ये है दोस्तों कि यदि आप किसी भी चीज़ का स्टडी मटेरियल लेना चाह रहे हो, agriculture का हो गया, IBPS AFO का हो गया, या agriculture के किसी भी एग्जाम से हो गया, तो हमारी वेबसाइट और हमारे कॉन्टैक्ट नंबर से आप ले सकते हैं। फिर मैं आपको एक बात और शेयर करने जा रहा हूं, वो बात इस तरह से है, है ना, वो बात हमारी इस तरह से है दोस्तों। हाँ जी सर बताइए क्या बात है। हमारी फ्री क्लासेस जो हैं यूट्यूब पे शुरू हो रही हैं दोस्तों, फ्री क्लासेस यूट्यूब पर शुरू हो रही हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये क्लासेस रहेंगी दोस्तों हमारी 17 अप्रैल तक, 17 अप्रैल तक बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस जो हैं वो हमारे यूट्यूब चैनल पर IBPS AFO की, बैंक IBPS AFO की प्री और मेंस की 150 प्लस फाइनल वास्तविक रियल रियल जो सिलेक्शन है वो हमारे यहाँ से हुए हैं, है ना। जो हमारे क्लासरूम स्टूडेंट थे, हमारे लाइव बच्चे थे, IBPS AFO में 150 प्लस बच्चों का दोस्तों सिलेक्शन हो चुका है, फाइनल सिलेक्शन हो चुका है दोस्तों, ठीक है। तो आप भी यदि ज्वाइन करना चाहते हो हमारे बैच को तो नीचे कॉन्टैक्ट नंबर आपको दोस्तों दिए हुए हैं, किसी भी कॉन्टैक्ट नंबर पे आप जाके और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं।
और 18 अप्रैल से, एक बात सुनिएगा ध्यान से, 18 अप्रैल से 24 अप्रैल तक, 18 अप्रैल से 24 अप्रैल तक दोस्तों क्या होने वाला है, डेमो क्लासेस मिलेंगी आपको free of cost. Demo classes मिलेंगी दोस्तों आपको free of cost demo classes मिलने वाली हैं। किस पे? जूम ऐप पर मिलने वाली है। और 25 अप्रैल से नया बैच शुरू होने वाला है, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ही मायने रख रही थी, इसलिए मैंने कभी बता दिया जाए, ठीक है। तो अब मैं आपको लेके चलता हूं नंबर सीरीज पे। नंबर सीरीज हमें क्या कहती है सर? नंबर सीरीज हमें कहती है कि टाइप्स ऑफ सीरीज आपको पता होने चाहिए। सर सबसे पहला जो टाइप आता है वो आता है गैप सीरीज का, ठीक है। फिर आता है दोस्तों जंपिंग सीरीज, ठीक है। फिर prime number series, square based series, cube based series और मिसलेनियस। ये छः से सात प्रकार की जो नंबर सीरीज है दोस्तों आपके एग्जाम में पूछी जाएंगी। आपको कैसे पता चलेगा कि ये गैप सीरीज का क्वेश्चन है और इसे मुझे किस बिहाफ पे कितनी जल्दी सोल्व करना है? तो आइए मैं आपको सिखाता हूं कि गैप सीरीज आ जाए, जंपिंग सीरीज आ जाए, प्राइम नंबर सीरीज आ जाए, स्क्वायर बेस्ड सीरीज आ जाए, क्यूब बेस्ड सीरीज आ जाए या मिसलेनियस आ जाए, तो आप कैसे इसे सोल्व कर सकते हैं। लो जी, यदि आपके पास आता है गैप सीरीज, मेरी बात को सुनिएगा बिल्कुल ध्यान से। अब गैप सीरीज में, गैप सीरीज का मतलब क्या रहता है कि आपको सीरीज में गैप चेक करना होता है। सीरीज में क्या करना होता है? गैप चेक करना होता है। गैप कांस्टेंट गैप भी हो सकता है, गैप जो है वो कांस्टेंट भी हो सकता है, इंक्रीजिंग गैप भी हो सकता है, डिक्रीजिंग गैप भी हो सकता है, स्क्वायर बेस्ड गैप भी हो सकता है, क्यूब बेस्ड गैप भी हो सकता है और प्राइम नंबर गैप भी हो सकता है। कभी भी आपको किसी भी सीरीज में गैप चेक करना है तो इस छः या सात प्रकार से गैप को चेक किया जा सकता है। और आपके माइंड में यदि पहले से तुम्हें पता ही नहीं होगा कि ये सीरीज का क्वेश्चन है, गैप सीरीज का क्वेश्चन है और मुझे गैप चेक करना है तो वो किस पैटर्न का गैप है, तो मैं क्वेश्चन को कैसे सोल्व करूंगा। तो दोस्तों हम लेके चलते हैं, यदि हमारे क्वेश्चन में, हमारे पेपर में यदि कांस्टेंट गैप का कांस्टेंट गैप आ जाए, है ना, ये jumping series, prime number series, square base series, cube base series, miscellaneous, ये हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में। और सबसे पहले हम सीखेंगे गैप सीरीज को। सबसे पहले हम क्या सीखेंगे दोस्तों, गैप सीरीज को हम सीखने जा रहे हैं, ठीक है। गैप सीरीज में भी हम सीखने जा रहे हैं सर कांस्टेंट गैप आ जाए, कौन सा गैप आ जाए, कांस्टेंट गैप मतलब स्थिर या एक जैसा गैप। कांस्टेंट गैप का मतलब है कि एक जैसा गैप यदि हमारे पास आ गया क्वेश्चन में, है ना। क्वेश्चन है तीन बीस सैंतीस तीन बीस, सैंतीस, चौवन, इकहत्तर, क्वेश्चन मार्क। गैप सीरीज की खासियत क्या होती है सर? गैप सीरीज की जो खासियत होती है वो होती है कि वो ज़्यादा जंप नहीं करती, सीरीज सीरीज ज़्यादा जंप नहीं करती, एक ही सीक्वेंस में चलती रहती है और ज़्यादा दूर तक नहीं जाती है। जैसे देखो आपकी सीरीज तीन से शुरू हुई है और 71 तक पहुंची है, कितने स्टेप में? पांच स्टेप में। कितने स्टेप में? पांच स्टेप में। तो ये एक सीधा साधा हिंट है दोस्तों गैप सीरीज का। सीधा साधा हिंट किसका है दोस्तों? ये गैप सीरीज का सीधा साधा हिंट है। तो मैंने देखा भी पहले 17 ऐड हो गए, फिर 17 ऐड हो गए, फिर 17 ऐड हो गए, फिर 17 ऐड हो गए, तो आंसर में भी 17 ऐड कर देंगे। Seven and one eight, seven and one eight, eighty eight is the right answer, 88 is the right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, फटाफट से करके दिखा दीजिए। अगला क्वेश्चन आपको मिल गया है, देखते हैं अभी सबसे पहले इस क्वेश्चन को कौन करके दिखाता है। हाँ जी, अपने आप से करोगे, फटाफट से करके दिखाओ। कांस्टेंट गैप का क्वेश्चन है, 12 से शुरू हुआ, 136 पे रुक गया पांच स्टेप के अंदर। यही हिंट है गैप सीरीज का, यही हिंट है गैप सीरीज का कि वो ज्यादा दूर तक नहीं जाती है। गैप सीरीज जो है वो ज्यादा दूर तक नहीं जाती है, ठीक है। तो मैंने देखा 12, 43, 74, 106, 136, है ना। अब क्वेश्चन मार्क नहीं लगा हुआ है, क्वेश्चन मार्क नहीं लगा हुआ है, इसका मतलब ये रॉन्ग नंबर सीरीज है, रॉन्ग नंबर सीरीज है, ध्यान रखिएगा। कौन सी सीरीज है? रॉन्ग नंबर सीरीज है। ओके, ट्राई करते हैं जी करने की। हाँ जी, तो हमने देखा भी ये बन गया three two one four one three, thirty one, thirty one का गैप हो गया। किसका गैप हो गया? थर्टी वन का। Four three one seven four three, thirty one का गैप हो गया। तो क्लियर है अभी थर्टी वन का गैप चल रहा है। अभी किसका गैप चल रहा है? थर्टी वन का गैप चल रहा है। अब जैसे ही मैं इसमें थर्टी वन ऐड करूंगा, जैसे ही मैं इसमें थर्टी वन ऐड करूंगा तो मेरे पास ये बनना चाहिए वन जीरो फाइव। क्या बनना चाहिए? वन जीरो फाइव। तो वन जीरो सिक्स यहाँ पे सही नहीं है, वन जीरो फाइव आएगा। वन जीरो फाइव में फिर थर्टी वन ऐड करेंगे तो ये वन थर्टी सिक्स आएगा। आई होप कि आपने सीखा होगा कि नंबर सीरीज क्या होती है, है ना, मिसिंग नंबर सीरीज क्या होता है, रॉन्ग नंबर सीरीज क्या होता है। मिसिंग नंबर में तो आगे क्वेश्चन मार्क होगा और उस क्वेश्चन मार्क की वैल्यू हमें बतानी होती है, और रॉन्ग नंबर सीरीज में हमें उसमें से कोई नंबर रॉन्ग होता है, उस सीक्वेंस को फॉलो नहीं कर रहा होता है, वो बताना होता है, ठीक है।
ओके, तो अब हम आगे बढ़ते हैं। गैप सीरीज में हमने सीखा कांस्टेंट गैप। कांस्टेंट गैप का मतलब है कि एक जैसा गैप जब हो उसे क्या बोलते हैं, कांस्टेंट गैप बोलते हैं, ठीक है। और गैप में आपकी सीरीज ज़्यादा जंप नहीं करती है, जहां से शुरू होती है थोड़ा सा आगे बढ़ जाती है, ठीक है। तो अब मैं आपको लेके चलता हूं, यदि इंक्रीजिंग गैप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए, ठीक है, तब हम क्वेश्चन को कैसे सोल्व करके आएंगे। हमारे पास क्वेश्चन है 54, 60, 68, 78, 90। तो 54, 60, 68, 78, 90 क्वेश्चन मार्क। इस क्वेश्चन को आई होप आप कर दोगे, फटाफट से करके दिखा दीजिए, फटाफट से इस क्वेश्चन को आप करके दिखा दीजिए। तो मैंने देखा भी सबसे पहले 6 ऐड हो रहा है, फिर 8 ऐड हो रहा है जी, फिर हमने देखा 10 ऐड हो रहा है, फिर 12 ऐड हो रहा है। तो इंक्रीजिंग गैप है। इंक्रीजिंग गैप का मतलब हुआ पहले 6 जुड़ा, फिर 8 जुड़ा, फिर 10 जुड़ा, अब 12 जुड़ जाएगा और अब 14 जुड़ जाएगा। कितना ऐड हो जाएगा, 14 ऐड हो जाएगा, ठीक है। 14 ऐड हो जाएगा तो आपका हो जाएगा 90 प्लस 14, 90 प्लस 14 कितना हो जाएगा, 104 इज दी राइट आंसर। तो राइट आंसर कितना हो जाएगा, 104। नेक्स्ट क्वेश्चन करके दिखाइए जी, फटाफट से लग जाइएगा ना, ऐसे नहीं सुस्त मत बैठे रहिएगा, फटाफट से करके दिखाइएगा, है ना, फटाफट से करके दिखाइएगा। तो आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल ही गया कि हमारा जो नया बैच है वो 25 अप्रैल को शुरू होने जा रहा है, और जो डेमो क्लासेस लगाना चाह रहा है वो फटाफट से हमारे जो कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिए गए हैं उस पर हम आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। 18 अप्रैल से 24 अप्रैल तक हमारी डेमो क्लासेस जो चलने वाली हैं। किसी भी प्रकार का आपको स्टडी मटेरियल चाहिए, किसी भी टाइप का, agriculture से लेकर IBPS AFO से लेकर प्री से मेन से, कोई भी स्टडी मटेरियल A1 क्लास का, है ना, उसमें कोई किंतु परंतु नहीं होगी, तब भी आप हमारे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। क्वेश्चन कर दिया होगा आई होप आपने। क्वेश्चन है 85, 95, 115, 155, 235 क्वेश्चन मार्क। हाँ जी, ट्राई कीजिए सर। पहले इसने ऐड किया 10, ठीक है जी, फिर ऐड किया 20, हाँ जी 10 20, चांस है कि 30 ऐड करेगा। यदि देखो दो चांस बनते हैं इस, इस टाइप की सीरीज में, ये सीरीज ऐसे भी चल सकती है 10 20 30 और 40, और ये सीरीज ऐसे भी चल सकती है 10 20 40 80 160, है ना। ये सीक्वेंस भी चलता है और ये सीक्वेंस भी चलता है, ठीक है। इसे बोलते हैं टेबल सीक्वेंस, इसे बोलते हैं टेबल सीक्वेंस, ठीक है, इसे बोलते हैं टेबल सीक्वेंस, इसे बोलते हैं डबल सीक्वेंस। डबल सीक्वेंस क्या बोलते हैं, डबल सीक्वेंस, नंबर पीछे वाले से डबल होता जाता है।
दस जोड़ दिया, बीस जोड़ दिया, अब इसने चालीस जोड़ दिया, तो ये डबल सीक्वेंस को फॉलो कर रहा है। पहले दस जोड़ा, फिर बीस जोड़ा, चालीस जोड़ा, फिर इसमें अस्सी जोड़ेगा। कितना जोड़ेगा? अस्सी जोड़ेगा। और आगे कितना जोड़ेगा? एक सौ साठ जोड़ेगा। एक सौ साठ जोड़ेगा तो ये हो जाएगा five nine three, three ninety five. तो आंसर क्या आ जाएगा? Three ninety five is the right answer. I hope कि आपको चीज़ें समझ आ रही हैं। कांस्टेंट गैप का क्या मतलब होता है, इंक्रीजिंग गैप का क्या मतलब होता है। गैप सीरीज आपको बताएगी कि मैं ज़्यादा भागूंगी नहीं, जंपिंग सीरीज बताएगी कि मैं हाथ से निकल जाऊंगी। ठीक है, अब मैं आपको लेके चलता हूं गैप सीरीज में थोड़ा सा और आगे, जिसे बोलते हैं डिक्रीजिंग गैप। डिक्रीजिंग गैप का मतलब सर नाम से ही समझ आ रहा है कि जो सीरीज है वो उल्टी चल रही होगी, सीरीज जो है वो डिसेंडिंग ऑर्डर में चल रही होगी। सीरीज किस में चल रही होगी? डिसेंडिंग ऑर्डर में चल रही होगी। दो तर दो बार सीरीज डिसेंडिंग ऑर्डर में चलती है, एक बार सीरीज का डिवाइड हो रहा हो या एक बार सीरीज में से कुछ माइनस हो रहा हो, एक बार सीरीज का कुछ डिवाइड हो रहा हो या एक बार सीरीज का कुछ माइनस हो रहा हो। Series is four eighty, four one five, three sixty three, three twenty four, two ninety eight and question mark. हाँ जी, ट्राई करते हैं क्वेश्चन को करने की। पहले हमने देखा जी, पहले हमने देखा कितना माइनस हो रहा है, सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव माइनस हो रहा है। फिर हमने देखा five three two, eleven five, fifty two. देखते ही मुझे आइडिया आया भी पहले तो थर्टीन फाइव जा तेरह पाँच पैंसठ, फिर तेरह चौके बावन, थर्टीन का टेबल माइनस होने की कोशिश हो रहा है। पहले पैंसठ माइनस हुआ, फिर बावन माइनस हुआ, पूरे चांस है कि थर्टी नाइन माइनस होगा, पूरे चांस है कि कितना माइनस होगा, थर्टी नाइन माइनस होगा। ठीक है, तो ये थर्टी नाइन जो है इसमें क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है। फिर पूरे चांस हैं कि छब्बीस माइनस होगा, कितना माइनस होगा, छब्बीस माइनस होगा। सर अब पूरे चांस हैं कि तेरह माइनस होना चाहिए, क्या माइनस होना चाहिए, तेरह। I hope आपको समझ आया होगा। पहले सिक्सटी फाइव, फिर फिफ्टी टू, फिर आपका थर्टी नाइन, ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन, है ना, तेरह, तेरह दो छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, तेरह चौको बावन, तेरह पचे पैंसठ। तो तेरह इसमें से माइनस करेंगे तो ये बन जाएगा eight minus three five, nine minus one eight, two eighty five is the right answer. तो हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा, टू एट्टी फाइव। ठीक है, तो ये क्वेश्चन फटाफट से करके दिखाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट से करके दिखाइए, है ना। फिर हमने पेपर भी सोल्व करना है, पूरा का पूरा पेपर भी हमने सोल्व करना है। जल्दी से जल्दी इस क्वेश्चन को करके दिखाइए। रॉन्ग नंबर सीरीज का क्वेश्चन है सर, कहीं पे क्वेश्चन मार्क नहीं दिख रहा, क्वेश्चन मार्क नहीं दिख रहा तो ये रॉन्ग नंबर सीरीज का क्वेश्चन होना चाहिए। और आपको बता ही दिया कि 25 अप्रैल से IBPS AFO के नए बैच शुरू हो रहे हैं। 18 से 24 अप्रैल तक जूम ऐप पर डेमो चलेगी, कोई भी उस डेमो में पार्टिसिपेट कर सकता है। लो जी, ट्राई करते हैं क्वेश्चन को करने की। क्वेश्चन है 145, 130, 116, 104, 91। हाँ जी, तो हमने देखा भी पहले 15 माइनस हुआ, हुआ जी। फिर हमने देखा जी 14 माइनस हुआ, हुआ जी। फिर हमने देखा कि पहले 15 माइनस हुआ, फिर 14, तो अब 13 माइनस होना चाहिए। क्या माइनस होना चाहिए? 13। यदि सर 13 माइनस होगा तो यहाँ पे आना चाहिए 103, तो ये 103 आना चाहिए। क्या आना चाहिए? 103 आना चाहिए, ठीक है, 103 आना चाहिए। 104 जो है वो रॉन्ग है, 104 रॉन्ग है। और इसमें से 12 माइनस होगा, 12 माइनस होगा तो क्या आ जाएगा? 19 आ जाएगा, ठीक है। तो 104 की जगह क्या आएगा? 103। इसे क्या बोलते हैं? रॉन्ग नंबर सीरीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रॉन्ग नंबर सीरीज दोस्तों बोलते हैं। मैं आपको आगे लेके चलता हूं कि स्क्वायर गैप में आपको क्वेश्चन कैसे सोल्व करके आना होता है। जब आपकी सीरीज जो है वो गैप सीरीज है और उसमें भी स्क्वायर का गैप आता है, स्क्वायर का गैप आता है, तो क्वेश्चन कैसे सोल्व करना है। क्वेश्चन इज 26, 27, 31, 40, 56, 81, 117, क्वेश्चन मार्क। लो जी सर ट्राई कीजिए फटाफट से। तो हमने देखा अभी पहले वन ऐड हुआ, हुआ, फिर फोर ऐड हुआ, हुआ, फिर नाइन ऐड हुआ, हुआ। तो क्लियर हुई बात। पहले एक ऐड हो रहा है, फिर दो का स्क्वायर, फिर तीन का स्क्वायर, फिर चार का स्क्वायर ऐड होगा, फिर पांच का स्क्वायर ऐड होगा, फिर छह का स्क्वायर ऐड होगा, तो अब सेवन का स्क्वायर ऐड होगा। फोर्टी नाइन इसमें ऐड कर देंगे। क्या ऐड कर देंगे? फोर्टी नाइन आपको क्या कर देंगे? ऐड कर देंगे। Nine and seven sixteen, four one five and six, तो आंसर आ जाएगा वन सिक्सटी सिक्स। तो आंसर क्या आ जाएगा? वन सिक्सटी सिक्स जो है दोस्तों आपका फाइनल आंसर आने वाला है, फाइनल आंसर आने वाला है। ये क्वेश्चन फटाफट से करके दिखा दीजिए, ये क्वेश्चन फटाफट से करके दिखा दीजिए। किसका स्क्वायर गैप का क्वेश्चन है? रॉन्ग नंबर सीरीज का क्वेश्चन है। किसका क्वेश्चन है? रॉन्ग नंबर सीरीज का क्वेश्चन है। फटाफट से करके दिखा दीजिए, रॉन्ग नंबर सीरीज का क्वेश्चन है। हाँ जी, क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन हमें क्या कहता है? 56, 105, 169, 251, 350, 471। लो जी, ट्राई करते हैं क्वेश्चन को करने की। तो सर हम क्या देख पा रहे हैं, 49 ऐड हो रहा है जी। कितना ऐड हो रहा है? 49।
यहाँ ऐड हो रहा है 64, तो क्लैरिटी आ गई। दो स्टेप से ही क्लैरिटी आ जाती है कि पहले सात का स्क्वायर ऐड हुआ, फिर आठ का, फिर यहाँ पे नौ का स्क्वायर ऐड होना चाहिए, 81 यहाँ पे ऐड होना चाहिए, ठीक है। क्या ऐड होना चाहिए, 81, ठीक है। फिर यहाँ पे ऐड होना चाहिए 100। तो मैंने देखा भी यहाँ पे 81 ऐड होगा तो यहाँ पे आना चाहिए 250, तो इसका मतलब 250 रॉन्ग है। 250 क्या है, रॉन्ग नंबर है। रॉन्ग नंबर बताना था, रॉन्ग नंबर बताना था तो 251 नहीं आएगा, क्या आएगा, 250 आएगा। 250 जो है यहाँ पे आएगा, 251 जो है वो रॉन्ग नंबर सीरीज का है ना आंसर आ गया, ठीक है। और यहाँ आपके पास जुड़ जाएगा seven eight nine ten eleven, eleven मतलब 121 इसमें ऐड हो जाएगा। 251 की जगह क्या आएगा, 250 जो है हमारा आंसर आएगा। बहुत बढ़िया। अब हम सीखेंगे क्यूब गैप। गैप सीरीज का अगला पार्ट आएगा क्यूब गैप। क्यूब गैप को कैसे सोल्व करेंगे दोस्तों, देखिएगा। क्वेश्चन है seven eight sixteen forty three one zero seven two thirty two and question mark. हाँ जी, ट्राई कीजिए फटाफट से, ट्राई कीजिए फटाफट से, हो जाएगा क्वेश्चन। वन ऐड हुआ, हुआ जी। एट ऐड हुआ, हुआ जी। ट्वेंटी सेवन ऐड हुआ, हुआ जी। तो क्लियर हुआ, एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, चार का क्यूब। किसका क्यूब आ जाएगा, चार का क्यूब आ जाएगा। पांच का क्यूब आ जाएगा, किसका क्यूब आ जाएगा, पांच का क्यूब आ जाएगा। तो अब किसका क्यूब आ जाएगा, छह का क्यूब आ जाएगा। मतलब 216 हम इसमें क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। 216 क्या कर देंगे, इसमें जोड़ देंगे, ठीक है। छह और दो कितना हो जाएगा, आठ, तीन और एक कितना हो जाएगा, चार, दो और दो कितना हो जाएगा, चार। तो 448 जो है आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, 448 जो है आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। फटाफट से अगला क्वेश्चन करके दिखा दीजिए फटाफट से। और आपको सारी इन्फॉर्मेशन तो मैंने दे ही दी कि यूट्यूब पर फ्री क्लासेस चलने वाली हैं, फिर जूम ऐप पर फ्री क्लासेस चलने वाली हैं, फिर आपका 25 अप्रैल से नया बैच शुरू होने वाला है। कोई भी किसी भी प्रकार का स्टडी मटेरियल चाहिए तो वो भी आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट करके ले सकते हैं। हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करके हमारे किसी भी कोर्स को परचेज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन करने की ट्राई कीजिए फटाफट से। लो जी, अंतिम क्वेश्चन करेंगे, इसके बाद का सारा प्रोसेस हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ये सीक्वेंस आने वाला है बहुत अच्छे लेवल पर और एक एक चीज को बिल्कुल बारीकी से हम हल करने वाले हैं, ठीक है। 500, 1500, 2831, 4559 क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो इसमें हमने देखा अभी 1000 ऐड हो गया, ठीक है जी। इसमें हमने देखा कि ये ऐड हो गया जी वन थ्री थ्री वन ऐड हो गया, चेक करिए ध्यान से। तो मैंने इसको देखते ही मैंने कहा भी ये तो दस का क्यूब है, ये ग्यारह का क्यूब है, यहाँ पे आपका बारह का क्यूब ऐड हो जाएगा, यहाँ पे आपका तेरह का क्यूब ऐड हो जाएगा। ठीक है, तेरह का क्यूब ऐड हो जाएगा। तेरह का क्यूब क्या होता है, इक्कीस सौ सतानवे, इक्कीस सौ सतानवे। ठीक है, तो जो नेक्स्ट हमारा स्टेप होगा, है ना, नेक्स्ट क्लास में हम क्या सीखेंगे, गैप सीरीज में क्यूब सीरीज सर आपने सिखा दी है, प्राइम नंबर गैप को कैसे सोल्व करोगे, और बस हमारा प्राइम नंबर गैप। इसके बाद हम सीखेंगे जंपिंग सीरीज क्या होती है, है ना, जंपिंग सीरीज क्या रहती है, उसके बाद स्क्वायर बेस सीरीज क्या होती है, क्यूब बेस सीरीज क्या रहती है, एक एक चीज़ को बिल्कुल बारीकी से हम सीखेंगे। और इसी पैटर्न को सीखते हुए फिर हम वापस किस पे चलेंगे सर, हम वापस चलेंगे हमारे क्वेश्चन पेपर पर। हम वापस किस पे चलेंगे सर, हमारे क्वेश्चन पेपर पर, है ना। ये रॉन्ग नंबर सीरीज का क्वेश्चन जो है आपने ट्राई करना है। ठीक है दोस्तों, इस क्लास में हम इतना ही सीखेंगे और आगे ही इसी सीक्वेंस में बढ़ते जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और डे बाय डे क्लासेस को देखते रहना यदि आप अपने एग्जामिनेशन को पास करना चाहते हैं। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा।